ठीक है तो आज का मारा टॉपिक है इंटरनेशनल हेल्थ एजेंसी इस क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको पता दू कुछ भी लिखने की ज़रूर नहीं है क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएंगे वहाँ से आप टैरेक टाउनलोड कर सकत तो शुरू करते हैं हमारा इंटरनेशनल हेल्थ वाले चेक्टर का पहले टॉपिक या इंटरनेशनल हेल्थ एजेंसी इस या इनपाक्ट आपको कुछन आई International Health Services पे तो भी आप International Health Agencies के बारे में बता सकते हो ठीक तो International Health Agencies ये International Health Services पे आपको सवाल आता है तो भाई ये सबसे पहली चीज इंटरनाशनल Health Agencies पे जब सवाल आए ना तो आपको अटलीस पहली तो नाम पता हो जाए कौन-कौन से International Health Agencies है अगर आपसे कोई पूछता है तो दो नाम तो आप तीन नाम तो अटलीस आप बता देते हो कौन-कौन से एक दो World Health Organization ये आपको पता रहता है दूसरा आपको ना Red Cross भी पता रहता है और UNICEF ये कुछ नाम है जो आपको पता रहता है लेकिन बहुत सारे है अभी देखते है कौन-कौन से ठीक तो पहले तो नाम ठीक कि भाया International Health Agencies के नाम कौन-कौन से International Health Agencies होती है पहले है UNDP that is United Nation Development Program फिर UNFPA that is United Nation Fund for Population Activities फिर USAID that is United State Agencies for International Development फिर FEO Food and Agricultural Organization फिर कुछ philanthropic foundations होते है जैसे कि Rockefeller Foundation हो किया Ford Foundation, Bill and Melinda Gates Foundation ये भी International Health Agencies और International Health Services के तौर पे आते हैं फिर SIDA that is Swedish International Development Agencies फिर Danida that is Danish International Development Agencies फिर Aga Khan Foundation भी आजाएगा Care Foundation बहुत important है फिर Care का full form cooperative for assistance and relief everywhere फिर Pan American Sanitary Bureau फिर Health Organization of League of Nations WHO तो सबको पता है फिर World Health Organization UNICEF भी सबको पता है फिर United Nation International Children Emergency Fund फिर ILO that is International Labour Organization फिर World Bank फिर Red Cross फिर ये तो कुछ International Health Agencies जिनके नाम पता होने चाहिए क्योंकि इन पे अलग से short mode पे आता है बड़ा question पे आता है WHO पे तो इनको हम अलग से वीडियोस में डिसकस करने है बागी के बारे में थोड़ी थोड़ी से जानकारिया आपको पता होने चाहिए ठीक और ना एक और चीज़ याद रखना लोगोस लोगोस बहुत important होते हैं आपको spot में भी और आपको image based question में तो लोगो वाले ना कई जगर पे आपको लोगोस पूछे जाते हैं यासे कि national health programs में भी हम बहुत सारे logos देखेंगे वैसे यह जो international health वाला chapter है ना इसमें भी logos बहुत important होते हैं तो जो जो लोगों बोलूँगा यह याद रखना उनको तो at least याद रखना ठीक पहले बात करते हैं हम UNDP that is United Nation Development Program इसमें at least एकर आपको याद रखना है कुछ तो याद रखना कि UNDP जो होता है main source होता है funds का for technical assistance मतलब कि देशों को technical assistance अगर चाहिए तो उनसे related fund जो provide कराता है को international health agencies तो वो होती है UNDP वैसे ही UNFPA जो होता है that is United Nation Fund for Population Activities ये आपको funding मुखिता देती है reproductive health से related कामों में वैसे ही जो USAID होती है that is United State Agencies for International Development ये आपको मदद करती है ये आपको services देती है आपके देशों में communicable disease related चीज़ों के लिए water supply or sanitation से लिए चीज़ों के लिए और TB nutrition program तो ये कुछ चीज़े है जो USAID के तहत चल रही है और जिनमें ये services दे रही है ठीक अब बात करें कि भाई इनके लोगों के कि इन टीनों के लोगों को हम कैसे याद करेंगे तो अगले पर बात में आँगे कि FAO बड़ा है ठीक है पहले हम इन टीनों के बात कर लेते हैं और कैसे याद करेंगे इनको पहली चीज़ की ये कैसे याद करेंगे कि UNDP technical assistance के लिए funding देती है तो देखो आज की date में किसी भी देश का जो development है वो depend करेगा कि वहां की technology कैसी है technically वो देश कैसा है तो कैसे याद करेंगे development के लिए tech चाहिए तो tech और development साथ में कर लो ठीक है तो tech development के लिए tech चाहिए आपको तो tech और development साथ में याद करोगे तो याद रहेगा कि UNDP that is United Nation Development Program technical assistance के लिए fund प्रोवाइड कराता है ऐसे ही UNFPA इसको कैसे याद करेंगे तो यार कहीं कि अगर आपको population की बात करें तो population बढ़ेगी या घाटेगी कैसे? reproduction से तो reproductive के साथ याद कर लो population तो भईये population तो तभी बढ़ेगी जब reproduction होगा तो population और reproduction साथ में याद कर लो तो आपको याद रहेगा United Nation Fund for Population Activities किसके लिए fund प्रोवाइड करती है? reproductive health related projects वगरा के लिए या services के लिए ठीक? तो ये भी याद हो गया UNFPA फिर आता है USAID अब USAID कैसे याद करूगे कि ये communicable disease और इन सब के लिए technical assistance प्रोवाइड कराती है और services प्रोवाइड कराती है तो ना USAID को याद करने के लिए जैसे मैं याद करता था उससे सबसे बताऊं तो पहले तो AID AID AIDS AIDS क्या है आपकी? communicable disease है तो इससे याद हो जाएगा कि communicable disease हो गई तो USAID जो है वो communicable diseases के लिए services प्रोवाइड कराता है उसके अलावा S चो यह आपका S बचाना S तो S क्या है? तो S से तो sanitation और water supply आजाएगा तो S से sanitation और water supply आजाएगा समझ गए? तो ऐसे याद कर सकतो क्योंकि communicable में नपन को USAID में याद रखना है कि वह communicable disease के लिए तो सबसे जादे यह काम करती है USAID तो उसको याद करने का सबसे अच्छा तरीका एक communicable disease का नाम तो इसी में ही है AIDS AIDS तो communicable disease के लिए USAID मुक्ता काम करती है इसका लोगो भी important है क्योंकि इसका लोगो पे अगर आपको question आजाए कि लोगों पता दिया जाए यहाँ पी यह नहीं लिखा रहेगा सिफित्ता आएगा आपको तो कैसे पैचालोगे तो पहले तो देखो यार यह United States का flag भी आपको देख रहे है और दूसरी चीज ना यह देखो दो लोग हाथ मिलाते हुए देख रहे तो यहाँ दे जब AIDS का जो AIDS के लिए Social Stigma दूर करने के लिए जो AIDS आते तो उसमें क्या बोलते थे कि जो AIDS है यह छूने से नहीं फैलता यह बोलते थे जो AIDS वगर आते थे AIDS छूने से नहीं फैलता तो देखो ना कि यह हाथ मिला रहे है मतलब छू रहे है तो छूने से नहीं फैलता है AIDS तो AIDS से क्या याद आजाएगा आपको USAID USAID that is United States Agencies for International Development तो ऐसे याद कर सकते हो कि भई यह जो है यह किसका फ्लाग है यह US का फ्लाग है और यह जो है दो लोग एक दूसरे को छू रहे है तो छूने से क्या नहीं फैलता है तो AIDS नहीं फैलता है तो USAID का लोगो है ऐसे याद कर सकते हो ठीक उसके बाद आता है FAO that is Food and Agricultural Organization the Food and Agricultural Organization सबसे पहले चीज तो भई कब आया था that is 1945 में आया था इसका headquarters कहा है Rome, Italy में है और Food and Agricultural Organization mainly काम क्या करता है कि देशों में काम करता है services देता है जिससे कि वहाँ के nutrition वहाँ के लोगों का nutrition इंप्रूव किया जा सके उनको जो food मिल रहा है उसकी safety healthy और higher quality का food मिल सके specially forest और fishery department से related ठीक उसके लावा बहतर agricultural products के लिए भी काम करता है FAO that is food and agriculture organization और इसका मुख्योदेश जो होता है मुख्यता जो ग्रामीर छेतर के लोग है that is rural population या rural people जो है उनकी बहतरी के लिए better conditions of rural people उनकी बहतरी के लिए काम करे वो इसका मुख्योदेश होता है food and agriculture organization की ठीक है अब इसी के ताहत आपको याद रखना है कि world food day कब मनाया जाता है तो 16 October को मनाया जाता है इसी के ताहत आपको world food program भी पता होना चाहिए इसका भी जो program है इसका भी जो headquarter है organization का वो रोम में ही है और obviously FAO के ताहत है तो रोम में ही होगा और world का largest food organization है ये world food program in fact India mix कि आपने कहां देखा होगा जो ICDS के तहत integrated child development scheme के तहत जो आंगनवाडी में distribute होती है वो packets distribute होती है वो actually जो India mix आता है वो actually में develop किया है world food program में इसके तहत आपको जो वो पूरा खिचली जैसे दे जाती है उसमें 40% प्रतिशत जो होता है मक्का या मेज होता है 40% गेहू या वीट से होता है और करीब 20% 5 fat soya bean होता है तो ये जो 100% है इसमें से 40% मक्का 40% गेहू और 20% soya bean होता है तो इन तीनों के में लाके खिचली के पैकेट जो दिये जाते है वो होते हैं आपके इंडिया मिक्स जो की ICDS के तहत दिये जाते है supplementary nutrition में तो इसमें भी याद रखना ये जो इंडिया मिक्स है ये WFP ने तयार किया है that is World Food Program के तहत तयार किया गया है अब इसमें बहुत सारे चीज़ों होते है जैसे कि इसमें fortification किया जाता है iron का, calcium का, लग-लग vitamins का fortification तो food fortification वाला जो topic है हमने nutrition and health वाला chapter लिपा लोगे playlist को लोगे तो उसमें food fortification वाला topic है उसका वीडियो हमने लग से बनाए हुआ है वाहाँ आप देख सकते हो food fortification का मतलब क्या है कि भाई जो food articles है उनमें nutritive value को add करना या nutritions को add करना जैसे कि सबसे अच्छे example होता है iodized salt तो iodine को add करते है salt में वैसे ही यहाँ पे जो दलिया वगरा देते हैं या खिचली वगरा के जो packet देते हैं उनका fortification किया जाता है iron, calcium और vitamins के थूँ और यह जो दलिया के packet यह चली के packet जो होते हैं उसमें 40% मेज होता है 40% wheat होता है 20% soya bean होता है जो ICDS के ताहित आंगनवाड़ी में supplementary nutrition के तौर्प दिये जाते हैं यह जो India mix है यह किसने पनाया है world food program ठीक यह याद रखना FAO अलग से याद रखना इसको थोड़ा सा जादा समय हमने इसलिए दिया क्योंकि ना इस पे अलग से आपको short note भी आ सकता है तो इसलिए FAO को याद रखना important है इसका जो logo है वो बहुत easy है दिखो याद दिख रहा है यह गेहू टाइप को तो बना ही हुआ है गेहू तो आपका food भी है और agriculture किसानी में सबस्याद अपन गेहू तो उगाते ही है तो FAO को लोगों को ऐसे याद कर सकते है बहुत गेहू आपको दिख रहा है और आपका logo उसके बाद world food program इसमें भी देखो अलग-अलग तरह के food है इसमें आपको मक्का भी दिख रहा है इसमें आपको केहू भी दिख रहा है तो यह भी इन टाइप को भी दिख जाएगा तो world food program का logo भी ऐसे आप याद कर सकते हो ठीक तो यह समझ में आ गया that is F.A.O. समझ में आ गया food and agricultural organization इसमें एक और चीज़ चुँ याद रखनी है वो यह है कि F.A.O. जो है उसका headquarter कहा है तो F.A.O. का headquarter पता कहा है F.A.O. का headquarter है Italy Rome में मैं कैसे याद करता था F.A.O. is food and agriculture तो यहार Italian food जो सबसे जाता पसंद है वो है Italian food और Italian food खंड में कहीं भी जाता हूँ मैं तो Italian food पर ढूँता हूँ कि याद Italian food कहा में लेका और उसके लिए मैं पूरे के पूरे शहर में roam around करता रहता हूँ घूमता रहता हूँ कि Italian food कहा है Italian food कहा है Italian food कहा है Italian से हो गया आपका Italy और Rome से हो गया आपका Rome तो Italy के Rome में Food and Agriculture Organization का Headquarter है तो यह याद हो गया उसके अलावा जो FAO का यह F है ना इसी से मैं याद करता हूँ F से 45 45 तो 1945 को Food and Agriculture Organization की शुरुआ तो ऐसे भी आप याद कर सकते हो FAO की चीज़ों को समझ गए? इतना याद रहेगा That is Food and Agriculture Organization तो उसके अलावा अगर आपको याद रखना है कि भाई और कौन-कौन सी Organizations है जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए तो ना सबसे पहले तो आती है आपकी Rockfeller Foundation अब ना ये जो Rockfeller Foundation है कि चाहे Rockfeller Foundation बात कर लो Food, Ford Foundation ये ना Philanthropic Foundations होती है Philanthropic यानि की Humanitarian Foundations होती है यानि की परोपकारी Foundations होती है Humanitarian Works करती है ये तो ये Rockfeller Foundation भी एक तैसे Humanitarian Foundation है अगर इंडिया की बात की जाए तो रॉकफलर फाउंडेशन के तहत ही All India Institute of Public Health खोला गया था कोलकटा में ठीक है तो यह याद रखना इसमें सिक्व भी आ सकता है कि रॉकफलर फाउंडेशन के तहत इंडिया में क्या हुआ तो कोलकटा में All India Institute of Public Health खोला गया था ठीक इसका लोगो बहुत इपोर्टेंट है रॉकफलर फाउंडेशन का लोगो भी याद रखना इस पे भी आपको सवाल आ सकता है अब इसका लोगो कैसे याद करता हूँ तो मैं कैसे याद करता हूँ देखो यह छोटी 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 जो अर्थ है वो छोटी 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 छो एक तो रोकफिलर फानडेशन याद रहेगा, तो पहली चीज को रोकफिलर फानडेशन में यह याद सकते हो, कि रोकफिलर हो रही है, दूसरी चीज कैसे याद करोगे, कि भएय कोलकटा में, तो देखो, ROCK ROCKFELLER ROCKFELLER FOUNDATION है तो K4 क्या हो जाएगा? कॉलकथा कोलकथा में ROCKFELLER FOUNDATION के तहर्ट और INDIA INSTITUTE OF COMPLE gång को लगया था ऐसे याद कर सकते हूँ ठेक? फिर आता है आपका Ford Countdown Ford Fondation भी philanthropic foundation होता है humanitarian foundation होता है परपकारी संस्था होती है ये ठीक है इसका logo important है इसको लोगो देखो यह चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-बहुत सारे गोले हैं या नो तो यह याद रखने इसका लोगो इसके components के तहत भाई सबसे पहला काम तो इसका रहता है कि इंडिया में rural health पे काम करना है उसके लावा water and sewage system की planning जो West Bengal में की गई थी वो भी Ford Foundation के तहत की गई थी और family planning से related services भी Ford Foundation बहुत जादा देता है उसके अलावा Ford Foundation के तहत देली में established किया गया था Indian Institute of Health Administration and Education ठीक तो यह कुछ Ford Foundation के तहत चीजे याद रखना अब इसका लोगों कैसे याद करेंगे Ford Foundation का तो Ford की क्या होती है Ford, Ford से सबसे पहले क्या याद आता है Ford की गाड़िया याद आती है न मस्त देख तो मेरे को बहुत पसंद थी आज कल इंडिया में कम है that is Ford and Davy are one of my favorite Ford की गाड़ी है याद Ford and Davy are Ford से गाड़ी याद आती है तो गाड़ी में यह क्या है यह क्या है गोल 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 चके है तो यह गोल गोल चके है Ford की गाड़ी याद आता है तो समझा ना इसके लोगों में बहुत सारे चके होंगे तो देख रहे हैं Ford की गाड़ी के इतने सारे चके हैं तो Ford Foundation का सबसे पहले चीज तो याद रख लेना Ford Foundation के logo में बहुत सारे चके हैं यह तो पहले आपने इसका logo याद कर लिया ठीक उसके बाद न यह जो शब्द है that is F-O-R-D इसमें यह आपको बहुत सारे चीज़े मिल जाएंगे कैसे देखो पहले चीज F-O-R-D हो गया तो F-O-R हो गया Family Planning तो Family Planning से related जो Services है वो Ford के तहर दे जाती है ठीक R से क्या हो गया R से हो गया Rural Health तो Rural Health के लिए भी काम करता है तो Rural Health वाला Point भी हमने कर लिया Family Planning वाला भी कर लिया अब O से क्या याद आता है O से याद आता है हमको Ocean Ocean, समुद्र तो समुद्र में पहले चीज़ तो होता है क्या पानी और in fact बहुत सारे समुद्र में Seavage को भी Dispose Of किया जाता है तो Seavage को भी Dispose Of किया जाता है तो Water and Seavage System तो आपको Ocean से Water और Seavage System दोनों याद हो गया ठीक और वैसे ही यह जो D है D है D से याद आ जाएगा आपको Delhi तो Delhi में Establish हुआ था Indian Institute Of Health Administration and Education तो Institute Of Health Administration and Education Delhi में Ford Foundation के तैट लाया गया था तो ऐसे याद कर सकते हो F for Family Planning से से लिटेट सरवसे दे जाती है O for Ocean तो Ocean में Water और Seavage System West Bengal में इनोंने प्लान किया था R for Rural तो Rural Health इंडिया में Rural Health से लिटेट सरवसे इंडिया में ही देते है और D for Delhi तो Delhi में Institute Of Health Administration and Education Delhi में दिया था In fact यह जो D है D देखोगे तो Education में भी आ रहा है D देखोगे तो Administration में भी आ रहा है Okay अगला अगला हता है Bill and Melinda Gates Foundation अपने इन्होंने मुक्ता दवाईयों की Vaccines वगरा इन सब पे ध्यान दिया था तो Bill and Melinda Gates जो थे उन्होंनों TB Vaccines पे भी ध्यान दिया था HIV Vaccines से पे लेटेट भी काम किया जैपनिक से फ्राइटेज वगराईयों से भी लेटेट पे काम किया लिश्मेनियासिस पे भी काम किया है तो कुछ यह नाम ज़रूर याद रखना है और खासका Bill and Melinda Gates जब भी आप बोलोगे तो सबसे पहले चीज तो vaccine ही याद रखना अब ना यह तो हो गया आपके कुछ Rockefeller Foundation, Ford Foundation और Bill and Melinda Gates Foundation उसके बाद आते हैं SIDA, Tanida, Aga Khan Foundation और Care Foundation तो जो SIDA है That is Swedish International Development Agency इसमें अगर आपको कुछ याद रखना है तो हो है कि इनोंने इंडिया में किस चीज पर काम किया है TV कंट्रोल पे काम किया है SIDA ने इंडिया में मुख्यता TV कंट्रोल पे काम किया है एक चीज याद रखनी दूसरा इसका ये लोगो याद रखना है ये देखो लाइनस लाइनस अलग-अलग कलर की लाइनस है अब इसके लोगो कैसे याद करेंगे तो SIDA तो सीधी लाइन सेंस में बहुत सारे सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-सीधी-स के बाद जो हम एक साल के जो हमारा जब गवर्मेंट से करते है एक साल का हमको सरकारी वो करना पड़ता है रूरल बॉंड करना पड़ता है तब जाके मेरे को क्या हो गया था? तब जाके मेरे को टीबी हो गया था तो ऐसे तो क्या हुआ सीधा टीवी हुआ तो कैसे याद करेंगे सीधा टीवी हुआ तो सीधा टीवी कंट्रोल इन इंडिया पर ध्यान देता है और सीधा में सीधी सीधी लाइन से इसके लोगों में तो ऐसे याद कर सकते हो सीधा को that is Swedish International Development Agency मैं तो ऐसे याद करता था था ठीक उसके बा जैसे कि National Program for Control of Blindness and Visual Impairment उसके अलावा National Represorate Education Program, National Tuberculosis Program तो इन सब पे डाइन डाने काम किया है इन से लेटर सर्विसिस देते हैं उसके बाद आगर खान फांडेशन जो है इसमें जो आपको में चीज़ याद रखनी है न कि ये पावर्टी को डिक्रीज करने के लिए सर्वि देती है ये और गरीबों के लिए काम करती है इसके elements में health education आता है, rural children के लिए policies आती है तो इसके लिए तो health education and policies कहां के लिए rural children के लिए और mainly ये काम करती है पावर्टी के लिए तो आगाखान फांडेशन अब इसमें जो याद रखने है न दो चीज़ याद रखने है पहल आगाखान फांडेशन पावर्टी से को काम करने के तरफ ध्यान देती है दूसरी चीज़ कि गाव में जो बच्चे है रूरल चिल्रन उनकी health education और policies उनकी health policies से related सर्वसिस देती है और उससे related काम करती है याद कैसे करेंगे घावा चिज़ भाट चिज़ देती है तो ऑगाओ के बच्चे तो एसे याद कर सकते हो आगाखान फांडेशन मुकिता गरीबी और गाऊं के बच्चों के लिए गाओ करती है तो ऐसे याद कर सकते हो फिर आता है Care Foundation फुल फॉर्म Cooperative for Assistance and Relief Everywhere इसका जो हैट कोटर है Atlanta, Georgia, US में है और ये North America में 1945 में शुरू किया गया था वो किता है ये Maternal Child Health पर काम करता है Anemia पर काम करते हैं Adolescent Health पर काम करते हैं ठीक, ये थोड़ी सी जानकार है इनके बारे में इसका logo important device है Care का logo ये दिख रहा है इसको इतने सारे इतने सारे हाथ दिख रहे हैं ये actually logo है तो हम बात करते हैं न कि भाईया कि हमको ज़रूरत life में किसकी है हमको ज़रूरत है caring hands की बोलते हैं कि मदद के लिए हाथ बढ़ाओ that is caring hands तो care जब भी आये का शब्द तो caring hands मदद के लिए हाथ बढ़ाना caring hands याद आएगा तो care के logo में आपको याद जाएगा कि बहुत सारे हाथ हैं simple तो ऐसे याद कर सकते हो caring hands को तो ये तो होगया आपका care foundation फिर pan-american sanitary bureau के बात करें अगर तो 1902 दो में आया था और ये दुनिया की पहली health agency थी इसको याद रखना है इसमें MCQ आ सकता है ठीक उसके बाद ये होगया आपका pan फिर आ जाएगा आपका health organization league of nations ये 1923 में आया थी उसके बाद तो भाईया कुछ नाम है क्योंकि ये जो हैं बाकी बचे हुए इनको तो हम अलग से short note आता है तो सब पर individual video ही करने वान है at least इनके नाम that is world health organization इसका logo याद रखना world health organization के logo के लिए doctors related है ये दिख रहा है doctors के logo में क्या होता है बीच में एक staff होता है दो snakes होते है याद है तो ये staff हो अस्ट्रपेलियस का staff बोलते है जो उसके around जो साफ होता है तो वो ही देखो यहाँ पर rod है एक साफ है doctors related तो उससे याद का सकते हो world की ये पुरी के पुरी globe है तो ये हो गया Children United Nations International Children Emergency Fund तो ये देखो तो बच्चा आपको दिख जाएगा देखा बच्चा दिख गया तो उससे याद कर लोगों भी हाँ भी है इसनी सेफ का logo ऐसा है International Labour Organization अब जो लेबर है देखो वो खेतों में भी काम करती है तो देखो ये आपके गेहू टाइप के बने हुए है और लेबर जो होती है फैक्टरी में भी काम करती है तो देखो अंदर नटपोल्ट टाइप के बने हुए तो ऐसे याद कर सकते है International Labour Organization का logo उसके बाद न World Bank World Bank में देखो पूरे के पूरे World में पूरा का पूरा जो आपका ये World बना है वो अलग-अलग हिस्सों में बट गया है और उनमें अलग-अलग चीज बना दो जैसे कि उसमें आप रुपे बना दो देखो किते सारे रुपे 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 बना दिये उसके बाद आप डॉलर्स बना दो उसके बाद आप पाउंड बना सकते हो रुपए रुपए देख किती सारे पूरे के पूरे जो आर्थ है उसमें हमने क्या कर दिया रुपए बना दिये रुपए बना दिये तो पूरे के पूरे जो आर्थ है उसमें देखो सब में नोट चिपका दिये तो वो वर्ल्ड बैंक तो पूरा का पूरा आपको वर्ल्ड देख रहा है उसमें नोट चिपके वो देख रहा है तो वर्ल्ड बैंक नोट कहाँ पे मिलेगा आपको बैंक में और पूरा पूरा वर्ल्ड है तो यह होगया पूरा का पूरा वर्ल्ड उसमें नोट चिपका दिये तो बैंक, वर्ल्ड बैंक, ऐसे इसकी लोगों को याद कर सकते हो और फिर रेट क्रॉस तो है या आपको रेट क्रॉस तो देखे रहे हैं तो इसका लोगों तो इसी है तो यह जो WHO, UNICEF, ILO, World Bank और Red Cross से इन पर तो अलग से हम वीडियो देखेंगे क्योंकि इन पर अलग से कुशन आता है ठीक तो इतनी चीज़े तो हो गए जो अट लीस्ट आपको International Health Education, International Health Agencies के बारे में पता होनी चाहिए अगर मैं बात कुरूँ सवाल की तो यह देखो आपको ना इस पर थियोरी एक्जाम में very short note आ सकता है बहिया International Health Agencies के नाम बताओ, enumerate करो या International Health Services के नाम enumerate करो उसके अलावा थियोरी में आपको कभी-कभी पटकी question के तौर पे short note आ जाता है FAO पे तो वो भी थोड़ा सा बताते आना चाहिए कभी-कभी आता है ठीक है, वरना तो at least enumerate करते आना चाहिए इतनी बात हो गए थियोरी की, अगर मैं बात करूँ वाईवा की तो वाईवा में ना पहला question आ जाता है कि भाईया International Health agencies के नाम बताओ तो main main तो आपको याद रहता है WHO, UNICEF, ILO, World Bank, Red Cross उसके अलावा भी अगर इन सब के नाम आप बता पाओ तो बहुत इच्छ है उसके लवा भाईवा में अगर बहुत अच्छा आपको जा रहा है ना भाईवा तब आपसे पूच सकते हैं कि भाई, UNDP क्या करता है, UNFPA यर USAID क्या करता है वाईवा में आपसे अलग से question, अगर बहुत अच्छा भाईवा जा रहा है तब पूच सकते हैं ठीक, उसके लावा FAO की बात करें तो FAO में WAIWA में पूछ सकते हैं कि इसका headquarter कहा है FAO का और FAO का इंडिया में क्या इसने बड़ा यूबदान दिया है ये WAIWA में पूछा जाता है तो आपको बताना है कि ICDS के तहर्ट चों इंडिया में दिया जाता है वो WFP that is World Food Program के तहर्ट बनाया गया है तो FAO और World Food Program के तहर्ट वाइवा में ये पूछा जा सकता है ठीक, उसके अलावा Rockefeller Foundation और Ford Foundation का वाइवा में पूछा जाता है कि इंडिया में इनका क्या रोल है तो आपको बताते आना चाहिए Rockefeller, Kolkata में इन्होंने All India Institute of Public Health Establish करवाया जबकि Ford Foundation ने Delhi में Institute of Health Administration and Education Establish करवाया ठीक, at least ये तो वाइवा में आपको बताते आना चाहिए वाइवा के तहर्ट ना Care Foundation important है वाइवा में Care Foundation का पूछे जाता है कि क्या इनके मेंट काम होते हैं तो बताना LCH और Adolescent Health इन पे जादे इनोंने काम किया है और CEDA का कभी-कभी वाइवा में पूछ ले जाता है कि इंडिया में क्या काम किया है तो TB Control in India ठीक, वाइवा के लिए important उसके अलावा ना कभी-कभी वाइवा में पूछ लेते हैं दुनिया की पहली वर्ल की पहली Health Agency कौन सी थी तो Pan American Scientific Bureau अटलिस जी नाम पतों अचीए ठीक, तो ये तो हो गई वाइवा की बात अगर मैं बात करूँ MCQs की तो जितने भी underline part मिलेंगे हमारे notes और slides में वो सभी exams में पूछे गए MCQs हैं तो देखो, एक question तो मेरे को UNDP पर सीधा-सीधा MCQ मिला था कि ये किस चीज़ के लिए funding देता है UNFPA के लिए मेरे को MCQ मिला था कि ये किस चीज़ के लिए funding देता है ठीक, उसके लावना USAID के logo पर आपको MCQ आ सकता है और in fact ये spots में भी आपसे पूछा जा सकता है तो ये याद रखना, USAID को FAO में बहुत सारे MCQ आयते पहली चीज़ तो कि कब आया था इसका headquarter कहां है किन-किन चीज़ों पर ये खाम करता है उसके लावा World Food Day पर भी मेरे को एक MCQ मिल चुका है उसके लावा जो MCQ आ सकता है वो FAO के लोगों पर भी MCQ आ सकता है और World Food Program के लोगों पर भी MCQ आ सकता है जो image-based question ना दे है उसके अलावा एक MCQ इस पर मिल सकता है कि जो India Mix है जो कि ICDS के तहत distribute किया जाता है वो कौन सी international health agency से कौन से program के तहत है तो वो भी आपको बताते हैं आना चाहिए in fact FAO के का जो लोगों है ये spots में भी आपसी पूछा जा सकता है तो वो भी बता होना चाहिए Rockefeller Foundation दो सवाल इस पर बन सकते हैं MCQ उसके एक तो इसके logo पे image-based question आपको बन सकता है in fact इसके logo आपको spots में भी पूछा जा सकता है उसके अलावा कोलकता में All Indian Institute of Public Health इन्होंने establish कराया था है इस पर MCQ आ सकता है Ford Foundation एक तो Ford Foundation के logo पे आपको image-based MCQ आ सकता है Ford Foundation के logo पे आपको spot में रखा जा सकता है उसके अलावा जो MCQ आ सकता है कि भया डेली में Indian Institute of Health Administration and Education इस पर MCQ आ सकता है West Bengal में water और sewage system की planning इन्होंने की थी इस पर भी आपको MCQ आ सकता है ठीक इस पर याद रखने MCQ के लिए बहुत important है CEDA पर आपको एक तो इसके logo पे इस पर image-based question आ सकता है MCQ पे उसके लावा TV control of India पे ध्यान देते हैं वो image-based question आ सकता है MCQ के तौर पे तो यह पता होना चाहिए उसके बाद एक question तो भाई Pan American Center Bureau पे आई है कि भाई कब आया था और World की First Health Agency कौन से होती है तो यह पता होना चाहिए World Health Organization का logo बहुत important है MCQ आता है image-based question पे UNICEF पे भी image-based question आता है तो और यह दोनों तो spot में आपको रखे ही जाते हैं तो इनका तो बनना ही चाहिए हालकि इनको हम अलग से इनके वीडियोस में पढ़ेंगे ILO जो है इसका logo भी important है image-based question के लिए और World Bank का भी question important है image-based question के लिए और Red Cross का भी image-based question MCQ जो आता है International Health Agencies या International Health Services के तहत Thank you